Welcome gk world Uttar Pradesh की पुलिस पर कर रहे सभी स्टूडेंट के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। देखिए आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारतीय पड़ोसी देश से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की। आप सबको मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षा अगर आप देने जा रहे हैं तो भारत के जितने भी पड़ोसी देश हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो अभी हाल ही में जितने भी अपडेट्स हुए हैं हमारे और भारतीय पड़ोसी देश के मध्य, वो हम आपको आज अपडेट करा देंगे। ठीक है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो, बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि इस टॉपिक से उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षा में मोस्टली प्रश्न बनते हैं। तो याद रखिए चार से पाँच प्रश्न डायरेक्टली जो है भारतीय पड़ोसी देश से बनते ही बनते हैं। और मैंने इस वीडियो में लगभग सभी अपडेटेड प्रश्नों को रखा है जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। ये इंटरनेशनल करंट अफेयर भी माना जा सकता है, लेकिन याद रखिएगा जो आपका टॉपिक भी है bharat k padosi desh और उनसे संबंध, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो करना क्या है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, बहुत ही समझदारी से इस वीडियो के सभी प्रश्नों को समझ लेना है, क्योंकि ऐसे प्रश्न आपको फ़िलहाल कहीं मिलने वाले हैं नहीं। और ये वो प्रश्न है जो आपको क्या सिलेक्शन की ओर ले जाएंगे, क्योंकि बहुत ही सिलेक्टेड और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी। तो करना क्या है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, प्रत्येक प्रश्न को बारीकी से समझना है और ऐसे ही आगे बढ़ते रहना है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए वीडियो का पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हाल ही में किस भारतीय पड़ोसी देश द्वारा प्रधानमंत्री यूनिवर्सल पेंशन योजना जो है शुरू की है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री यूनिवर्सल पेंशन योजना आपसे पूछा जाएगा कि किस भारतीय पड़ोसी देश ने शुरू की है। ठीक है, तो वहाँ पर आपके पास चार ऑप्शंस होंगे, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका या अफगानिस्तान। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में जो है भारतीय पड़ोसी देश बांग्लादेश, ठीक है, बांग्लादेश ने क्या किया है, प्रधानमंत्री यूनिवर्सल पेंशन योजना जो भी हाल ही में शुरू की गई है। ठीक है, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में भारतीय telecom company Reliance Jio, very very important प्रश्न। ठीक है, हाल ही में भारतीय टेलीकॉम कंपनी कौन से, रिलायंस जियो ने किस देश को high speed optical fibre cable से जोड़ने का कार्य पूरा कर लिया है। ठीक है, high speed optical fibre cable से जोड़ने का कार्य किसने किया है, भारतीय कंपनी है रिलायंस जियो, और ये कहाँ पर किया है, ये मालद्वीप में किया है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। ठीक है, बहुत ही सिलेक्टेड, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैं आप लोगों को वो वीडियो प्रोवाइड करता हूँ जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, लेकिन फिर भी आप हमारे वीडियो पर ना लाइक्स दे रहे हैं ना व्यूज़ दे रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग जो लोग देख रहे हो वो लोग तो शेयर करो। ठीक है, ऑथेंटिक वीडियो कि आप खुद देख लीजिए कि इतने कम समय में इतने महत्वपूर्ण प्रश्न कोई आपको प्रोवाइड नहीं कराएगा, फिर भी आप लोग लाइक और शेयर नहीं कर रहे हो। प्लीज़ आप लोग तो करो, आप लोग मत हेल्प करो जो आप लोग देख रहे हो, क्योंकि आप समझ रहे हो कि मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि गीतिका श्रीवास्तव, अच्छे से इनका नाम याद रखिए, गीतिका श्रीवास्तव श्रीवास्तव जो है किस भारतीय पड़ोसी देश में भारतीय मिशन की प्रमुख बनने वाली जो पहली महिला है, ठीक है। तो देखिए एक भारतीय मिशन स्टार्ट हुआ है पाकिस्तान के अंदर, ठीक है, और गी, गीतिका श्रीवास्तव जो है इस मिशन की पहली महिला होंगी, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न, ऐसे ही प्रश्न उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षा में देखने को मिलते हैं। अगर इंटरनेशनल मुद्दे आप नहीं जानते हैं तो आप ही समझ लीजिए उत्तर प्रदेश के चार से उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा के चार से पाँच प्रश्न आप मिस कर रहे हो, क्योंकि इंटरनेशनल मुद्दे जितने भी हमारे बॉर्डरी देश है, यानी जो हमसे बॉर्डर मिलाते हैं उनके से संबंधित अगर आप प्रश्न नहीं याद कर, कर जा रहे हैं या आपको नहीं पता है तो आप अपने चार से पाँच प्रश्न मिस नहीं मिस ही कर रहे हैं, क्योंकि ये आने ही आने एग्जाम में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भारत ने हाल ही में किन किन देशों को गैर बा, बासमती सफ़ेद चावल के निर्माण को अनु जो है ये निर्यात होगा, ठीक है, आ, को मंजूरी दे दी है। तो याद रखिएगा कि गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात को मंजूरी दे दी गई है मॉरिशस और भूटान में, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखिएगा, मॉरिशस और भूटान में जो है भारत के गैर बासमती चावल के निर्यात को क्या कर दिया गया, मंजूरी दे दी गई है। महत्वपूर्ण प्रश्न है भी याद रखिएगा, क्योंकि अभी हाल ही में बहुत सुर्खियों में भी रहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में जो है किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदू विरासत महा जो है घोषित किया है। महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है, क्यों महत्वपूर्ण समझिए। एक अमेरिकी राज्य है, ठीक है, नाम क्या है, जॉर्जिया। इसने क्या किया है, हिंदू विरासत माह घोषित किया है किसे, अक्टूबर को, ठीक है। तो किसी विदेशी देश में अगर हिंदू विरासत माह घोषित किया जा रहा है किसको, अक्टूबर को, और तो महत्वपूर्ण है ये अपने में ही, ठीक है। तो अमेरिकी राज्य, ये राज्य होगा, ठीक है, अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदू विरासत माह जो है घोषित किया है, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में जो है किस देश में गाय यात्रा उत्सव मनाया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न, गाय यात्रा उत्सव जो है हाल ही में किस भारतीय पड़ोसी देश में मनाया गया है, तो आपको याद रखना नेपाल में ये जो है मनाया गया है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भारत में ही किस देश का सबसे बड़ा निर्यातक भागीदार बना, यानी भारत हाल ही में जो है किस देश का सबसे बड़ा निर्यातक भागीदार बना है, तो आपको ये चीज़ याद रखना है। तो भारत सबसे बड़ा निर्यातक भागीदार जो बना अभी हाल में ही वो बांग्लादेश के साथ बना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। हाल ही में किस देश ने रेलवे के सिग्नलिंग सिस्टम को विकसित करने के लिए भारत के इंटरकॉन इंटरनेशनल के साथ समझौते किए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। ऐसे ही प्रश्न बनता है आपके लिए एग्जाम में। तो किसके साथ किए हैं, श्रीलंका के साथ, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, इसको थोड़ा अच्छे से याद रखिएगा। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि अजय जडेजा निम्नलिखित में से किस देश के क्रिकेट टीम के मेंटर बने हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है अजय जडेजा जी जो हैं ये अफगानिस अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम के क्या बने हैं, मेंटर बने हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। फिर संप्रीति 11 किस देश के साथ भारत का संयुक्त अभ्यास है जो मेघालय में संपन्न हुआ अभी हाल ही में, ठीक है। तो संप्रीति जो है ये बांग्लादेश के साथ भारत का संयुक्त सैन्य अभ्यास है और ये अभी कहाँ पर संपन्न हुआ है अभी पूछा जा सकता है आपसे, तो याद रखिएगा मेघालय में इसको संपन्न किया गया है, ठीक है। चलिए फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि रूरपुर परमाणु संयंत्र किस देश का परमाणु संयंत्र है जिसे हाल ही में रूस के द्वारा यूरेनियम प्राप्त हुआ है, जो भारत के लिए एक गंभीर विषय है, ठीक है। तो यूरेनियम का प्राप्त होना महत्वपूर्ण विषय होता है क्योंकि ये परमाणु संयंत्र के लिए प्राप्त हुआ है और ये कहाँ से प्राप्त हुआ है? रूस से प्राप्त हुआ है। किससे प्राप्त हुआ है? बांग्लादेश को प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण याद रखिएगा, आपसे पूछा जाएगा कि रूरपुर परमाणु संयंत्र कहाँ है, तो आपको याद रखना है बांग्लादेश के अंदर है और इसे अभी रूस के द्वारा क्या यूरेनियम प्राप्त हुआ है, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है किस देश ने पद्मा ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो पद्मा रेल जो है, पद्मा रेल ब्रिज जो है आपका, इसका जो उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है, तो ये बांग्लादेश के द्वारा किया है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी याद रखिएगा। फिर हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीज़ा प्रदान किया, ठीक है। तो पर्यटक वीज़ा है और पूरी तरह से मुक्त कर दिया गया है पर्यटक वीज़ा से, ये किसने किया है? भारत को श्रीलंका ने किया है। ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी याद रखिएगा। और फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि आ, हाल ही में किस भारतीय पड़ोसी देश द्वारा गौरी मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, ठीक है। तो गौरी मिसाइल का सफल परीक्षण जो किया गया है ये किसके द्वारा किया गया है? पाकिस्तान के द्वारा किया गया है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। फिर हाल ही में किस देश के द्वारा आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों को मौत की सज़ा सुनाई गई? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखिएगा कि हाल ही में किस देश द्वारा जो है आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों को मौत की सज़ा सुनाई है, तो ये कतर ने सुनाई है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको भी आप थोड़ा अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि आवारा कुत्तों को नसबंदी कराने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है, ठीक है। तो भारत का पड़ोसी देश है भूटान, ये आवारा कुत्तों की नसबंदी कराने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, ठीक है। और चौबीसवीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेज़बानी कौन करेगा, तो आपको याद रखना है ये बांग्लादेश करेगा। ये भी अपने में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसको भी आप अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है सुर्खियों में रहे चीन म्यांमार आर्थिक गलियारे को कहाँ तक बढ़ाने की घोषणा की गई है, ठीक है। तो ये भी अपने में बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफ़ी विवादों में भी रहा है। चीन म्यांमार आर्थिक गलियारों को अब जो है भारत के बहुत ही पड़ोस में रहने वाले देश श्रीलंका के तक बढ़ाने की जो है कोशिश की जा रही है, जो भारत के लिए एक प्रमुख समस्या का कारण बन सकता है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना है। तो चीन म्यांमार आर्थिक गलियारे को कहाँ तक बढ़ाने की जो है घोषणा की गई है, ये श्रीलंका तक बढ़ाने की घोषणा की गई है, ये चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है किस देश ने भारत में अपना जो है दूतावास दिल्ली में जो क्या किया है बंद कर दिया है, ठीक है। तो अफगानिस्तान ने क्या किया है, दिल्ली में अपना जो है दूतावास बंद कर दिया है, ये चीज़ आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन भी अपने में बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए फिर देखिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है किस देश ने थाईलैंड और श्रीलंका के बाद भारतीय नागरिकों को 30 दिन तक फ्री वीज़ा देने की घोषणा की है, ठीक है। तो देखिए पहले थाईलैंड ने, फिर श्रीलंका ने, अब जो है मलेशिया ने भी क्या किया है, भारत को 30 दिन तक का जो है वीज़ा फ्री देने की घोषणा की है। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, समलैंगिक विवाह को पंजीकरण करने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है, ठीक है। तो देखिए नेपाल बना है, ठीक है। समलैंगिक विवाह का पंजीकरण कराने वाला जो पहला एशियाई देश कौन बना है वो नेपाल बना है। ये चीज़ आपको याद रखनी, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये सब क्वेश्चन आपको एग्जाम में श्योरिटी देखने को मिलेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में जो है किस देश ने पिछहत्तर भारतीय सैनिकों को वापस बुलाने का फैसला किया है। तो देखिए हाल ही में जो पिछहत्तर भारतीय सैनिक हैं इन्हें किस देश से वापस बुलाने का फैसला किया गया है, तो ये मालद्वीप में थे, अब इन्हें क्या किया है वहाँ से वापस बुला लिया गया है, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में किस भारतीय पड़ोसी देश ने कालाजार रोग का उन्मूलन कर खुद को इस रोग से फ्री घोषित किया गया। महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। तो कालाजार रोग बहुत ही खतरनाक रोग होता है और इसको क्या किया गया है, उस देश से जो है फ्री, यानी अब ये इस देश में ये रोग नहीं मिलेगा, ये चीज़ इन्होंने कर दिया है। तो ये रोग पूरी तरह से ख़त्म करने का जो लक्ष्य निर्धारित किया था वो ख़त्म भी कर लिया है बांग्लादेश ने, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है किस देश ने दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर शुरू किया, ठीक है। तो चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर शुरू किया है चीन ने, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अंडर 19 एशिया कप खिताब किस भारतीय पड़ोसी देश ने जीता, ठीक है। तो अंडर 19 एशिया खिताब जो जीता है ये किसने जीता है, बांग्लादेश ने जीता है। ये भी अपने में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो याद रखिएगा। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है किस देश द्वारा भारतीय सशस्त्र बलों को गोल्डन ऑयल पुरस्कार से जो है सम्मानित किया गया है। गोल्डन ऑयल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, किसको किया गया है, भारतीय सशस्त्र बलों को। तो किसके द्वारा किया गया है, श्रीलंका द्वारा किया गया है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी आप अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है दो देशों द्वारा अपने परमाणु प्रस्थानों की सूची का आदान प्रदान किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। तो परमाणु प्रस्थानों की सूची का आदान प्रदान किन किन देशों के मध्य हुआ है, तो आपको रखना भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर आप इंटरनेशनल मुद्दों को नहीं जानते हैं तो UP police की पूरी परीक्षा में आप चार से पाँच प्रश्न गंवा रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये, ठीक है। S A F F women's women's under nineteen, ठीक है, चैंपियनशिप 2024 जो है भारत के के साथ संयुक्त विजेता घोषित किसे किया गया है, तो संयुक्त रूप से विजेता घोषित हुआ है बांग्लादेश, ये चीज़ आपको याद रखना है। हाल ही में पोखरा को किस देश ने अपनी पर्यटन राजधानी घोषित किया, ठीक है। पोखरा, तो भाई आपको पता ही होगा नेपाल की राजधानी क्या है, काठमांडू, लेकिन पोखरा को क्या किया है इन्होंने अपनी जो है पर्यटन राजधानी घोषित कर दिया है नेपाल ने। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से जो है किस देश को दुनिया का सर्वाधिक वायु प्रदूषित जो है देश घोषित किया गया है, ठीक है। तो भाई बांग्लादेश को दुनिया का सबसे वायु प्रदूषित देश घोषित किया गया है, ये चीज़ आपको याद रखना है। और मैदिन पोया उत्सव जो है 2024 में किस भारतीय पड़ोसी देश में जो है मनाया गया है? तो याद रखिए मैदिन पोवा उत्सव जो मनाया जाता है ये श्रीलंका में मनाया जाता है, बहुत बड़े पैमाने पर मनाया जाता है, इसलिए आपको ये चीज़ याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है ब्रिटेन ने कथित तौर पर जासूसी को लेकर किस देश पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो भाई ब्रिटेन ने किसको जासूसी को लेकर प्रतिबंध लगाया? चीन को, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हाल ही में जो है किस देश के द्वारा हिंदी रेडियो प्रसारण शुरू किया गया? महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो हिंदी रेडियो प्रसारण जो शुरू किया गया वो कुवैत के द्वारा किया गया है, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बात करेंगे गायिका जो है रजवाना चौधरी किस भारतीय पड़ोसी देश की प्रमुख गायिका हैं, जिन्हें हाल ही में क्या दिया गया है? भारत का पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो रजवाना चौधरी जो है ये बांग्लादेश की हैं और ये एक गायिका हैं और इन्हें भारत का पद्मश्री पुरस्कार जो है दिया गया है अभी हाल में ही। ये चीज़ आपको याद रखना महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेंगे एस सी ओ रक्षा मंत्रियों की जो बैठक है ये किस देश में हुई है? तो याद रखिएगा कजाकिस्तान में हुई है। ये चीज़ भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि विश्व वायु गुणवत्ता सूचकांक निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी शीर्ष पर रही है, ठीक है। तो वायु गुणवत्ता सूचकांक में काठमांडू यानी नेपाल की राजधानी शीर्ष पर रही है पूरे देश दुनिया में, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे भारत अगले पाँच वर्षों तक किस देश के प्रशासनिक अधिकारियों का प्रशिक्षण करेगा, ठीक है। तो भारत जो है ये बांग्लादेश के प्रशासनिक अधिकारियों का जो है पाँच वर्षों तक क्या करेगा, प्रशिक्षण करेगा, ये चीज़ आपको याद रखना है। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पड़ोसी देश ने आधिकारिक तौर पर भारतीय योग पद्धति को अपनाया है, ठीक है। आधिकारिक तौर पर भारतीय योग पद्धति को अपनाया है पाकिस्तान ने। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि एक रिपोर्ट के अनुसार किस भारतीय पड़ोसी देश में पिछले दस दशकों में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि देखी गई है, ठीक है। तो पिछले दस दशकों में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि जो देखी गई है वो नेपाल के अंदर देखी गई है, इस चीज़ आपको याद रखना है। हाल ही में आ, माता तीर्थ औसी उत्सव किस भारतीय पड़ोसी देश में मनाया गया? तो आपको याद रखना है नेपाल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि सिरबाज खान किस देश का पर्वतारोही है जिन्हें हाल ही में माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई बिना ऑक्सीजन के की है, ठीक है। बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए ये अपना जो है माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई इन्होंने पूरी कर ली है, तो ये पाकिस्तान के हैं, इनको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हिजाब और अन्य इस्लामी परिधानों का जो है पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक कहाँ पारित हुआ है? तो ये कजाकिस्तान में हुआ है, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। और हाल ही में किस देश द्वारा भारतीय नागरिकों के लिए ई मेडिकल वीज़ा शुरू किया है? तो ई मेडिकल वीज़ा जो शुरू किया गया है ये किया गया है बांग्लादेश में, ठीक है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हाल ही में जो है साद अहमद किस देश के भारत में उच्चायुक्त बने हैं? तो साद अहमद जो है ये भारत में पाकिस्तान के क्या बने हैं, उच्चायुक्त बने हैं। तो भाई लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट करेंगे क्योंकि मैंने अभी कल की वीडियो में इस क्वेश्चन को कराया था। हाल ही में किस भारतीय पड़ोसी देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है उस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है, लेकिन शर्त क्या बोल रही है, पड़ोसी देश। पड़ोसी देश कौन सा उसको ढूंढ लीजिए और उस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है। तो ये इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपका एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले। तो I hope आपकी वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। जल्द ही मिलते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। Okay, thank you.